हलो गाईज आज मैं आपके लिए लेकर आएं वो अब्शेशन मुवी को जिसकी कहानी एक ऐसी लड़की के उपर बेस्ट है जिसकी साधी एक बुढ़े आदमी के साथ हो जाती है लेकिन वो बुढ़ा आदमी उसे सैटिसफाइड नहीं कर पाता जिस बचे से उसकी एफएर एक गैरेज मिस्तिरी के साथ हो जाता है और मुवी के एंड होते होते हमें और भी कई सारे टूइश देखने को मिलता है तो मुवी की शुरुआत में हम सनी नाम के एक आदमी को देखते हैं जो सारा दिन ट्रैवल कर गए एक शहर में आता है दरसल वो वहाँ पे एक बड़े गैरेज में जॉब की तलश में आया था लेकिन उसे आने में काफी देर हो गया था जिस वज़े से उसे वो जॉब नहीं मिलता अब रात में सनी वही पर ही भटकता रहता है क्योंकि उसके पास उतने पैसे नहीं थे कि वो एक होटेल में रह सके इसलिए वो रेश्ट करने के लिए रोड के साइड में एक बेंच पर बैट जाता है अब कुछ दिर बाद एक बुढ़ा आदमी अपने कार को लेने के लिए वहाँ पर आता है लेकिन तबी एक चोर उसके उपर एटेक कर देता है उधर सनी भी ये सब कुछ देख रहा था और वो उस बुढ़े आदमी की मदद करता है जिस वज़े से वो चोर वहाँ से चला जाता है इसके बाद कुछी दिर में वहाँ पर पुलिस और एम्बूलेंस भी पहुँच जाते हैं और यहाँ पर हमें पता चलता है कि उस बुढ़े आदमी का नाम है जोर्ज अब जोर्ज पुलिस से उस चोर के बारे में डिसकस कर रहा था और तब हम देखते हैं कि वहाँ पर जोर्ज की खुपशूरत वाइफ लरिसा आती है इसके बाद जोर्ज लरिसा को सनी से मिलाता है और क्योंकि सनी ने उसका जान बचाया था इसलिए वो लोग सनी को अपने घर में डिनर करने के लिए ले कर जाते हैं जहांपर वो उसे काफी अच्छा सेलारी भी देता है इधर सनी भी उसके गैरेज में काम करने के लिए राजी हो जाता है क्योंकि उसे एक काम की जरुरत था इसके बाद जॉर्ज सनी को उसके गैरेज में है एक रूम देता है जहांपर वो काम करके रह सकता है अब रात में लेरिसा जॉर्ज से सनी के बारे में पूछती है जहाँ पर हमें बदा चलता है कि लेरिसा सनी के आने पर खुश नहीं थी उधर हम दूसरी तिरफ सनी को भी देखते हैं जो दरवाजे के पीछे से उन दोनों की बाते सुन रहा था इसके बाद अगली सुबह जॉर्ज सनी को उसकी गैरेज दिखा कर उसका जो भी काम होगा वो उसे समझाता है तभी वो सनी को उसका एक प्रोजेक्ट दिखाता है जिसके उपर वो काफी दिनों से काम कर रहा था दरवसल जॉर्ज इस गारी को लेरिसा को गिफ्ट देना चाहता था लेकिन ये गारी अभी तक तयार नहीं हुआ था अब इसके बाद से सनी जॉर्ज के गैरेज में काफी मन लगा कर काम करता है जिससे वो जॉर्ज की दिल जीत लेता है इसी बिच हमें ये भी देखने को मिलता है कि जब सनी गारेज में काम कर रहा होता है तब लेरिसा उसे चुपकर देख रही होती है और कुछी दिनों में सनी को भी ये बत पता चल जाता है कि लेरिसा उसके उपर नजर रखती है इसके बाद लरी से एक दिन सनी के पास आकर कहती है कि वो उसे गंदे नजरों में देखना बंद करे बरना वो काम से उसे निकाल देगी लेकिन सनी को उसके बाद पर कोई भी फरक नहीं पड़ता क्योंकि ये सब कुछ लरी सानी ही पहले स्टार्ट किया था इसके बाद रात में सनी जॉर्ज के घर पर डिनर करने के लिए जाता है और जॉर्ज जब वहाँ से चला जाता है तब ही सनी लरी सा को सेड यूज करने लगता है इसके बाद अगली सुबह सनी काफी खुस था क्योंकि उसे जॉर्ज की कार की कर्बोरेटर मिल गया था जो कि जॉर्ज काफी दिनों से ढून रहा था लेकिन उसे नहीं मिल रहा था इसी भी जॉर्ज जब कार्बोरेटर लाने के लिए जाता है तब ही लेरिसा सनी के पास आ जाती है और इसी मौके का फाइदा उठा कर वो दोनों काफी करीब आ जाते हैं इसके बाद थोड़ी दिर में जॉर्ज नया कार्बोरेटर लेकर वहाँ पर आ जाता है और सनी उस कार्बोरेटर को कार में फिट कर देता है अब जोर्ज उस कार की एक टेस ड्राइब लेता है और इसके बद वो उस कार को अपनी वीवी लेरिसा को गिफ्ट कर देता है जिसको पाकर लेरिसा काफी खुश हो जाती है इसी बीच रात में सनी और जोर्ज जोर्ज के घर पर सराब पी रहे थे जहांपर उन दोनों की बीच काफी अच्छी बाते भी हो रही थी लेकिन तभी यहांपर जोर्ज सराब पीते-पीते बेहोंश हो जाता है और इसी मौके का फाइदा उट अगर सनी लरिसा के पास जाता है और वो दोनों काफी करीब आते हैं अब करीब आने के बाद सनी लरिसा से पूछता है कि उसने जोर्ज के साथ साधी किसलिए किया जिसमें लेरी सब से बताती है कि पहले वो एक होटल पर काम करती थी और वो काफी गरीब घर की लड़की थी और उसने जॉर्ज के साथी इसलिए किया ताकि वो जॉर्ज की दौलत पैस कर सके इसी बीच वो सनी से ये भी कहती है कि वो उसके साथ भागने के लिए भी राजी है इसके बाद अगले दिन जॉर्ज सनी को एक खुले जगा पर लेकर जाता है जहाँ पर जॉर्ज सनी से कहता है कि इस जगास होकर कुछी दिनों में सिटी में जाने वाला हाइवे बनेगा जिस वज़े से इस जगे का जमीन का प्राइज काफी ज्यादा हो जाएगा और वो पहले से ही प्रॉफिट के लिए वो जमीन खरीद लिया है इसी बिच वो सनी से ये भी कहता है कि वो कुछी दिनों में यहाँ पर एक पार्क बनाना चाता है जिससे उसे काफी प्रॉफिट होगा अब सनी ये सब कुछ लेरिसा को भी बताता है और उन दोलों के पीच प्लैन होता है कि वो लोग जॉर्ज को मार कर उसकी प्रॉफिटी छीन लेंगे इसके बाद रात में सनी जॉर्ज को किस तरीके से मारा जाए इसके बारे में सोचने लगता है अगले दिन जॉर्ज लेरिसा को जब अपने पार्क के प्लैन के बारे में बताता है तब वो दोलों खुश होकर एक दूसरे को हग करते हैं और उधर सनी भी ये सब कुछ देखकर जल रहा था इसके बाद कुछी दिनों में जॉर्ज के पार्क का काम शुरू हो जाता है और उधर सनी और लेरिसा घर पर इंजॉय करते हैं अब यहाँ पर सनी जॉर्ज को मारने के लिए एक प्लैन बनाता है जिसमें वो जॉर्ज को इस तरीके से मारना चाता था ताकि उसे दिखने में एक्सिडेंट लगे सनी के हाथ भी उस ट्रक के नीचे आ गया था इसके बाद सनी लेरिसा को शॉपिंग करने के लिए भेज देता है ताकि पुलिस को इस बात का शक ना हो कि वो दोनों ने प्लैन करके जॉर्ज को मारा है इधर सनी पुलिस को भी कॉल करता है और थोड़ी दिर में लेरिसा जब रही थी तब ही पुलिस उसे काल करके उसके पती के मौत के बारे में इंफर्म करता है अब घर आने पर की मुलाकाद से होती है जो उसे बताता है कि जोर्ज एक अकसीडेंट में मारा गया जिसको सुनकर लेंडिसा क्रास के सामने ड्रामा करने लगती है इसके बाद रात में Crawford उन दोनों के उपर शक करने लगता है और वो सोचता है कि शायद उन दोनों ने मिल कर George को मारा होगा इसके बाद अगले दिन Crawford Sunny से पूछताच करने के लिए आता है जहाँ पर Sunny Crawford से कहता है कि उनका गैरेज काफी पुराना है जिस बज़े से वो लिभर फिसल गया और George की दबकर मौत हो गई अब ये सब कुछ सुनकर Crawford वहाँ से चला जाता है लेकिन वो दूर से उन दोनों के उपर नज़र रख रहा था इधर George के मर जाने के बाद उन दोनों को काफी प्राइवेसी मिल रहा था जिस बज़े से उन दोनों की रिलेशन काफी अच्छा चल रहा था इसी बीच लरी से कंस्ट्रक्शन की काम भी शुरू कर देती है जो की दरसल George का सपना था इसके बाद एक दिन Crawford सनी को investigation करने के लिए बुलाता है और लरी सा उसे चोड़ने के लिए जाती है लेकिन Crawford का plan कुछ और था Crawford उन दोनों को पुली स्टेशन बुला कर खुद George की garage को चेक करने के लिए जाता है इसी बीच उसे investigation करने के दौरान ऐसा लगता है कि शाद सनी नहीं उस लिवर को एक रस्टी की मदद से खीचा है जिस वज़े से George की मौत हुई है उधर हम दूसरी तरफ सनी को देखते हैं जो की अभी भी पुली स्टेशन में Crawford की इंदेजार कर रहा था तब यहाँ पर Crawford आकर investigation करना शुरू कर देता है वो सनी को बताता है कि medical report से बता चला है कि George के उपर दो बार ट्रक गिरा कर उसे मारा गया है अब Crawford की इन सारी सवालों से सनी भी फस चुका था लेकिन वो उसे कोई भी जबाब नहीं देता और कहता है कि उसे कुछ भी याद नहीं है इसके बाद Crawford उसे छोड़ देता है और अगले ही सिन में हम देखते है कि सनी और लैरिसन करीब आ रहे थे उस रात वो दोनों काफी बाते करते हैं और इसी बीच लैरिसन सनी से कहती है कि वो उसके बच्चे की मा बनने वाली है अब सनी इस बात से काफी खुश हो जाती है और रात में लैरिसन जब शो जाती है तब हम देखता है कि वो कुछ सोचने लगता है इसके बाद अगले ही दिन सनी क्रॉफोर्ट के पास जाकर कहता है कि उसने ही प्रॉपर्टी के लिए जॉर्ज को अकेला ही मारा है और इसलिए उसकी जेल हो जाता है उधर दूसरी तरफ हम Larrison को देखते हैं जिसको नींद से उटने के बाद एक letter मिलता है जो कि दरसल Sunny ने ही उसके लिए छोड़ कर गया था उस letter को पढ़ने के बाद Larrison को पता चलती है कि Sunny ने उसके बच्चे और Larrison के लिए अपने लाइफ को sacrifice कर दिया है दरसल सनी बच्पन में एक आनाथालाई में बढ़ा हुआ था और वो नहीं चाहता था कि उन दोनों के जेल जाने के बाद उनका बच्चा एक आनाथालाई में बढ़ा हो और इसलिए ही वो अपने family के लिए अपने life को sacrifice किया है इसके बाद हम देखते हैं कि Larrison George की construction का काम शुरू कर देती है जिससे वो काफी अमीर हो जाती है और ऐसे ही कुछ साल गुजर जाते हैं यहाँ पर हम देखते हैं कि Larrison Sunny को अभी भी लेटर लिखा करती थी और साथ ही वो अपने बच्चे की फोटोस को भी उसे भेजा करती थी लेकिन मुवी के आखिर में हमें और एक मेजर ट्विश देखने को मिलता है जहाँ पर हमें पता चलता है कि वो जो Sunny को फोटोस भेज रहा था वो दरसल उसके बच्चे की नहीं थी और मुवी के स्टाटिंग में वो चोड जोर्ज को लरिषा के कहने पर ही मारना आया था लेकिन Sunny ने जोर्ज को बचा लिया था और इसके बद लरिषा ने Sunny को अपने प्यार के जाल में फसा कर जोर्ज को मर वाया और आखिर में क्या कुछ हुआ वो तो आपने देखी लिया सनी नहीं चाहता था कि उसका बच्चा भी उसके तरह अनात अलोई में बढ़ा हो इसके बद मुवी के आखिर में हम देखते हैं कि सनी को जॉर्ज के मर्डर के केस के लिए फासी देने के लिए लेकर जाया जाता है और दोस्तो यहाँ पर ये मुवी की कहानी खतम हो जाता है तो दोस्तो आपको ये कहानी और मेरा एक्स्प्लेंशन कैसा लगा अच्छा लगा है तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके आपके भाई को ज़रू सपोर्ट करना बाकि मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंद